भाई पहले तो वे लोग हाथ खड़े करें जो पठान मूवी देख के आ गए हैं। बहुत सारे लोग कह रहे थे ना कि हमने फर्स्ट डे फर्स्ट शो का टिकट ले लिया है, हमने पूरा थिएटर बुक कर लिया है, हम पूरे दोस्तों के साथ जाएंगे, हम पूरे अपने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ जाएंगे। तो वो लोग हाथ खड़े कर लें, उसके बाद फिर मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। और ये movie review नहीं है, इसको आप मेरा अपना पर्सनल अनुभव माने कि मैं जो देखने गया था मुझे फिल्म कैसी लगी। तो अगर मैं दो शब्दों में कहूँ,
मज़ा आया।
बहुत मज़ा आया। और उस फिल्म में मुझे सब कुछ मिला यार, एक्शन, डायरेक्शन और सिनेमेटोग्राफी, म्यूज़िक बढ़िया सा, और स्टोरी और सस्पेंस थ्रिल वगैरह भी बहुत बढ़िया लगे, काफ़ी मज़ा आया। मैं वैसे तो अब थिएटर में जाके कहानी की उम्मीद से मैं देखने ही नहीं जाता हूँ। इवन मैं अवतार टू भी देखने गया था तो थिएटर के एक्सपीरियंस के लिए गया था, कहानी उसकी मुझे बहुत अच्छी नहीं लगी थी, लेकिन हाँ ये कहानी मुझे जमी और सिद्धार्थ आनंद का काम मस्त लगा। बाकी सारे जितने भी इसमें धुरंधर हैं, शाहरुख खान, दीपिका, जॉन अब्राहम और सलमान भाई, सब ने इसमें बड़ा बिंदास और मस्त वाला काम किया है। बहुत सारे लोग खड़े बैठे हुए थे ना, मज़ा आ रहा था, चीयर कर रहे थे, तो उसको देख के लग रहा था भाई लोग एंजॉय कर रहे हैं और बाहर भी उससे निकल रहे तो बड़े खुश लग रहे थे। तो मुझे लग रहा था कि ये पिक्चर चलेगी और धुआंधार चलेगी। मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था boycott गैंग के लिए, जो Bollywood boycott, Pathaan boycott, Shahrukh Khan boycott और दीपिका पादुकोण boycott और बेशर्म रंग boycott, ये सब कर रहे थे, उनके लिए बहुत बुरा लग रहा है। उनके पहले उनके अपने नेताओं ने ही साथ छोड़ दिया और देश के प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि ये boycott वायकॉट जैसे सस्ती चीज़ों में सस्ते नशे मत करो। और असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने भी कह दिया कि उनके पास रात में दो बजे श्री शाहरुख खान का फ़ोन आया था, तो उन्होंने असम में कानून व्यवस्था एकदम बनाए रखने की बात की है। तो ये सारे लोग बधाई के पात्र हैं। भाई हिंदी फिल्म इंडस्ट्री इतने सारे लोगों को रोज़गार देती है, इतने सारे लोगों को काम कर रही है और इतना बढ़िया बढ़िया एंटरटेनिंग काम भी किया है। हाँ, बीच में बहुत सारी कचरा मूवीज़ आई यार, देख के दिमाग ख़राब हो जाता था, लेकिन ये देख के मज़ा आया। थिएटर में देखने का जो एक्सपीरियंस था वो इसमें अच्छा लगा। कहानी से मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं रहती हैं जब मैं थिएटर में फिल्में देखने जाता हूँ, तो कहानी देखनी होगी तो मैं विद्या बालन वाली देखूँगा, सॉरी फॉर this PJ. लेकिन हाँ, अगर आप लोग पिक्चर देखना चाहते हैं तो ज़रूर जाएं और बताएं कैसा अनुभव रहा आपका, पैसे वसूल हुए कि नहीं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं रोंगटे खड़े हो गए, गूज बम्प्स। हमने कहा कि यार दीपिका पादुकोण का एक्शन बहुत अच्छा लगा। अब भाई घर में सिर्फ रोटी बेलती महिलाएं अच्छी नहीं लगती हैं, अब एक्शन करते हुए देखना उनको भी अच्छा लगता है। और हाँ, ये पर्दे तक रहे तो ज़्यादा मज़ेदार है, बाहर वायलेंस ज़्यादा बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रोड पे भी चलते हुए इधर उधर उलझते उलझते चलें तो वो मज़ेदार नहीं, वो सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं है, लड़कों के लिए भी है। मारपीट दंगे फसाद से दूर रहो, एंजॉय करो, एंटरटेनमेंट करो, बताओ कैसा लगा।